चंबल सफारी, कैला देवी मंदिर और चंबल के डकैत, इन्हीं सब के लिए फेमस है करौली धौलपुर। जी हाँ, करौली धौलपुर सीट, जहां पहले चरण में चुनाव होंगे। नामांकन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। इस सीट का राजनीतिक इतिहास तो पुराना नहीं है, पर यह सीट काफ़ी मायने रखती है जब एक पक्ष का लक्ष्य चार सौ पार का हो और दूसरे पक्ष के लिए वापसी का। तो चलिए जानते हैं करौली धौलपुर का राजनीतिक इतिहास, यहाँ का चुनावी समीकरण क्या कहता है। नमस्कार, मैं दीपक कुमार और आप देख रहे हैं ज़ी राजस्थान। आज बात हम करेंगे करौली धौलपुर सीट की। दो हज़ार आठ में परिसीमन के बाद करौली धौलपुर सीट का गठन हुआ। दो जिलों की आठ विधानसभा क्षेत्रों, जिसमें धौलपुर जिले की चार, धौलपुर, बाड़ी, बसेड़ी, राजाखेड़ा विधानसभा और करौली जिले की चार, करौली, हिंडौन, सपोटरा, टोडा भीम विधानसभा के साथ किया गया था। दो हज़ार आठ में गठन होने के बाद दो हज़ार नौ में यहां पहले चुनाव हुए। वर्ष दो हज़ार नौ में कांग्रेस के खिलाड़ी लाल बैरवा ने यहां पर जीत दर्ज की। उसके बाद वर्ष दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस के loksabha chunav में BJP ने जीत हासिल की। मनोज राजौरिया ने BJP का झंडा लहराया। इस लोकसभा सीट पर अभी तक तीन चुनाव हुए हैं, जिनमें दो बार भाजपा ने जीत हासिल की और कांग्रेस चाहेगी कि इस बार मुकाबले को जीतकर बराबरी पर लाया जाए। खैर, इस सीट पर इस बार मनोज राजौरिया का टिकट काट दिया गया है। वसुंधरा राजे के करीबी नेता इंदू देवी जाटव को टिकट दिया गया है। वहीं कांग्रेस ने भी नए चेहरे को मौका दिया, भजनलाल जाटव को मैदान में उतारा है। यानी कि यहाँ पे लड़ाई जाटव वर्सेस जाटव की होगी। अगर दोनों ही प्रत्याशियों की बात करें तो वसुंधरा राजे की करीबी इंदु देवी करौली से युवा चेहरा और महिला हैं और जाटव पंचायत समिति प्रधान रह चुकी हैं। हालांकि लोकसभा का चुनाव पहली बार लड़ रही हैं, पर यह करौली पंचायत समिति में वर्ष दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार बीस तक प्रधान रही, जिससे उनकी पहचान क्षेत्रीय स्तर पर काफ़ी ज़्यादा है। वहीं अगर बात करें कांग्रेस प्रत्याशी भजनलाल जाटव की, तो भजनलाल जाटव पूर्व मंत्री रह चुके हैं। वैर सीट से भजनलाल दो दफा विधायक रह चुके हैं, यानी राजनीति का अच्छा खासा अनुभव रखते हैं। वहीं अगर इस सीट के सियासी समीकरण की बात की जाए तो करौली धौलपुर लोकसभा सीट क्षेत्र के सत्रह लाख छियानवे हज़ार एक सौ तीन मतदाता अपने वोट देकर सांसद को चुनेंगे। यहाँ एस सी मतदाता लगभग चार लाख हैं, एस टी मतदाताओं की संख्या लगभग दो लाख बासठ हज़ार से ऊपर है। मुस्लिम मतदाताओं की संख्या लगभग बहत्तर हज़ार है, जो काफ़ी मायने रखती है। अब देखना ये होगा कि यहाँ पर भाजपा का प्रयोग सफल होता है या फिर कांग्रेस वापसी कर मुकाबले में बराबरी कर पाती है। तब तक आप भी बने रहिए ज़ी राजस्थान के साथ। नमस्कार।